रोजमेरी की घटना बड़ी रोचक है मैं जरूर आपको कहना चाहूंगा कुछ दिन पहले उनके पिता जी मेरे बहुत अच्छे मित्र है वो मुझे ओणिंगा जी दिलनी मिलने आये थे रविवार का दिन था और हम भी काफी देर बैटने का ताय करके कई कई लंबे अर्शे के बाद हम दोनों मिले थे तो उन्होंने मुझे रोजमेरी की जिन्दगी में जो बड़ी मुसीबत आई बड़ी एन एक प्रकार से वो भावुख हो गये थे और रोजमेरी की जिन्दगी की मुसीबत का बड़ा जिक्र करते हुए उन्हों में जो कहां कि रोजमेरी की आँख में कुछ तकलिब हुई थी और उसकी सर्जरी हुई थी साहिद उसको ट्यूमर का प्राव्ब्रेम था ब्रेंड में और उसकी सर्जरी हुई थी और उस सर्जरी में रोज मेरी ने अपनी आँखे खो दी वो देख नहीं पाती थी आप कल्पुना कर सकते हो जिन्दगी के इस पड़ाओं में आँखे चली जाए इंसान हताश हो जाएगा, निराश हो जाएगा और एक पिता केनाते मेरे मित्र ओडिंगाजी ने पूरी दुनिया को च्छान मारा वो केनिया के बहुत बड़े बरिष्ट नेता थे उनके लिए विश्व में पहुंचना कोई कटिन काप नहीं था विश्व का कोई बड़ा देश हैसा नहीं होगा जहां रोज मेरी का उपचार न हुआ हो लेकिन रोज मेरी की आँखों में रोशनी बापिस नहीं आई आखिर करोने सफलता भारत में मिली और वो भी आयूर्वेद उपचार के बाद आयूर्वेद का उपचार किया गया और रोज मेरी की रोशनी वापस आ गई वो आज देख रही है जब उसने पहली बार अपने बच्चों को फिर से देखा तो मुझे ओडिंगा जी बता रहे थे वो पल उसकी जिंदिकी की स्वनिम पल थी